नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं RPSC 1st Grade के एडमिट कार्ड के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। आपको बता दें, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल क्रोम या फिर अन्य कोई ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आप क्या सर्च करेंगे तो आप सर्च करेंगे Education India live dot com. ये लिखने के बाद आपको सर्च का बटन दबा देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आएगा। यहाँ पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट देखने को मिल रही है उस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। अब आप थोड़ा जैसे नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे RPSC 1st Grade का एडमिट कार्ड और एग्जाम सिटी स्लिप इस डायरेक्ट लिंक से डाउनलोड करें। इस लिंक पर क्लिक करके आपको पोस्ट ओपन कर लेनी है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। अब आपको थोड़ा नीचे की ओर आ जाना है। जैसे आप थोड़ा नीचे की ओर आएंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक डायरेक्ट लिंक देखने को मिलेगा जिस पर लिखा हुआ होगा RPSC 1st Grade Admit Card 2022 direct link. इस डायरेक्ट लिंक पर क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर जो click here to know your district location लिखा हुआ है, इसी लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक नया पेज आ जाएगा। अब आप गेट एडमिट कार्ड यहाँ पर जो साइड में देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करेंगे। गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक नया पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आप अपने एप्लीकेशन नंबर इस बॉक्स के अंदर भरेंगे। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से कैलेंडर में से अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद ये जो कैप्चा कोड बॉक्स के अंदर दिखाया जा रहा है इसको सिंपली यहाँ पर लिख देंगे और फिर आप गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। गेट एडमिट कार्ड पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको ऊपर इस सेंटर सिटी बता दी जाएगी, उसके बाद एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर आपके देखने को मिल जाएंगे। साइड में यहाँ पर आप बेसिक डिटेल देख पाएंगे और यहाँ पर नीचे सेंटर का जो भी नाम है वो देख पाएंगे और सेंटर कोड यहाँ पर देख पाएंगे। Date and time for examination यहाँ से आप देख पाएंगे। वहीं आप एडमिट कार्ड में थोड़ा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर सीट देखने को मिल जाएगी। ये जो नीचे वाला एडमिट कार्ड है वो एग्जामिनेशन सेंटर पर आपसे ले लिया जाएगा और ऊपर वाला जो एडमिट कार्ड है वो कैंडिडेट के पास ही रहेगा। यहाँ पर भी वही डिटेल है जो कि ऊपर दी गई है, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपके साइन होंगे, लेकिन साइन आपको घर पर नहीं करने हैं, साइन आपको एग्जाम हॉल में इन्विजिलेटर के सामने ही करने हैं। और यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना फोटो चिपका देना है। और यहाँ पर आपको जो भी यहाँ पर प्रूफ प्रोवाइड करेंगे कैंडिडेट द्वारा वो वहाँ लिखा जाएगा एग्जामिनेशन सेंटर में ही, ये घर पर आपको नहीं लिखना है। एडमिट कार्ड में जब थोड़ा और नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पर मुख्य अनुदेश देख पाएंगे। ये दिशा निर्देश है तो आप इन्हें ध्यान से पढ़ लेंगे ताकि एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आपके साथ ना हो। यह थी पूरी जानकारी RPSC 1st Grade के एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के प्रोसेस को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।